daily current news में अभी की खबर है, महामारी रोग अधिनियम पर vidhi Aayog ki report. हाल ही में भारत के 22वें vidhi Aayog ने अपनी दो सौ छियासीवीं रिपोर्ट प्रस्तुत की है। बता दें कि इस रिपोर्ट का शीर्षक महामारी रोग अधिनियम अठारह यानी EDA की एक व्यापक समीक्षा है। इस रिपोर्ट में आयोग ने यह माना है कि यह कानून काफ़ी पुराना है और यह आधुनिक महामारी की समस्याओं से निपटने में असक्षम है। इस स्थिति में आयोग द्वारा इसे संशोधित करने के कई सुझाव दिए गए हैं। बता दें कि रिपोर्ट में यह सिफारिश की गई है कि महामारी रोग अधिनियम अठारह को संशोधित करते हुए इसमें क्वारंटाइन, आइसोलेशन और लॉकडाउन के प्रावधान शामिल होने चाहिए। साथ ही यह सुनिश्चित किया जाए कि इन उपायों को नागरिकों के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन किए बिना निष्पक्ष रूप से लागू किया जा सके। इसमें गोपनीयता, अनुकूल रोग निगरानी, चिकित्सा आपूर्ति के वितरण, उपलब्धता और परिवहन को विनियमित करने जैसे उपाय शामिल करने का भी सुझाव दिया गया है। साथ ही जानकारी का उचित प्रसार, टीकाकरण और विभिन्न प्रकार के संक्रामक कचरे के सुरक्षित निपटान के प्रावधान भी शामिल किए जाने का सुझाव दिया गया है। चलिए अब जानते हैं vidhi Aayog के बारे में। यह समय समय पर भारत सरकार द्वारा गठित एक गैर सांविधिक निकाय है। पहला vidhi Aayog वर्ष 1834 में ब्रिटिश राजकाल के दौरान वर्ष 1833 के चार्टर अधिनियम द्वारा स्थापित किया गया था। इसकी अध्यक्षता लॉर्ड मैकाले ने की थी। स्वतंत्र भारत का पहला vidhi Aayog वर्ष 1955 में तीन साल के कार्यकाल के लिए स्थापित किया गया था। चलिए अब देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। vidhi Aayog के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह समय समय पर भारत सरकार द्वारा गठित एक गैर सांविधिक निकाय है। दो, पहला vidhi Aayog वर्ष 1836 में स्थापित किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।